नमस्कार, मैं हूं dr Surabhi Solanki, consultant homeopathic physician since last 14 years. आप देख रहे हैं मेरा चैनल sehat surabhi. आज इस video में हम जानने वाले हैं एक बहुत ही उपयोगी homeopathic medicine के बारे में जिसका नाम है Sterculia acuminata. इसका मदर टिंचर किस काम आता है, क्या-क्या इसके फायदे होते हैं, ये सब बातें आज डिटेल में मैं आपको इस video में बताने वाली हूँ। homeopathy में बेसिकली तीन सोर्सेज से मेडिसिन बनती हैं। एक तो प्लांट किंगडम हो गया, एनिमल किंगडम से भी होती है और मिनरल किंगडम से भी होती हैं। तो ये जो पर्टिकुलर मेडिसिन है Sterculia acuminata, ये प्लांट सोर्स इसका होता है, प्लांट किंगडम की ये मेडिसिन है। इसका जो कॉमन नेम है, बेसिकली इसका जो नट होता है इस प्लांट का, उससे ये मेडिसिन बनती है। इसको कोला नट बोला जाता है, आम भाषा में कोला नट के नाम से ये जानी जाती है। इंडिया में ये प्लांट्स मौजूद नहीं होते हैं, बेसिकली ये अफ्रीका में पाए जाते हैं, जमाइका में, वेस्टर्न अफ्रीका में, वेस्ट इंडीज़ में, वहाँ ये प्लांट जनरली मिलता है, ब्राज़ील में। और इसका जो कंटेंट होता है उसमें कैफीन मिलती है। तो इसके जो कई सारे अच्छे इफ़ेक्ट्स हैं वो कैफीन की वजह से भी होते हैं। इसके अलावा और भी कुछ कंपाउंड्स इसमें मौजूद होते हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जो कैफीन होती है वो नर्व्स को स्टिमुलेट करने का काम अच्छा करती है, एक अलर्टनेस बढ़ाने का काम अच्छा करती है। तो उसी तरीके से जब हम लोग इस मेडिसिन को, Sterculia acuminata को एज अ टॉनिक यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट ये बहुत अच्छा नर्व टॉनिक है, बहुत अच्छा हार्ट टॉनिक है और बहुत अच्छा एक जनरल टॉनिक भी ये साबित होता है। तो ये मेडिसिन क्या करती है, अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा वीकनेस है, थकान रहती है बहुत ज़्यादा, तो उस कंडीशन में इसका रोल काफ़ी अच्छा रहता है वीकनेस को दूर करने में, थकान दूर करने में, आपकी मेंटल अलर्टनेस को बढ़ाने के लिए। तो ये काफ़ी अच्छा काम इन सब चीज़ों में करती है और ये एक डायूरेटिक की तरह भी काम करती है ये जो मेडिसिन है। इसके अलावा हेडेक्स में, माइग्रेन्स में, कई बार डायरिया डिसेंट्री के केसेस में भी ये मेडिसिन अच्छा काम करती है। लेकिन ऑब्वियसली आपको सेल्फ प्रिस्क्राइब नहीं करना है, किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर के कंसल्टेशन के थ्रू ही अगर आप मेडिसिन लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल इस मेडिसिन का है जो कि बिल्कुल मैं आपको बताना चाहती हूँ। कई लोग होते हैं जिनको अल्कोहल का एडिक्शन हो जाता है, यानी कि वो कुछ लोग तो ओकेजनल ड्रिंकर्स होते हैं, कभी कभार पार्टी वगैरह में ले ली, वो उसके लिए एडिक्टेड नहीं होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे एडिक्ट हो जाते हैं कि जैसे मॉर्निंग में उठे तो पहली चीज़ अब यही चाहिए, क्रेविंग होने लग जाती है शराब के लिए बहुत ज़्यादा, और उसको चाह के भी छोड़ नहीं पाते हैं, उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, प्रोफेशनल लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है, लेकिन वो उस चीज़ को छोड़ नहीं पाते। अगर छोड़ने की कोशिश करते हैं तो उन्हें बहुत प्रॉब्लम होती है और जब तक वो ले नहीं लेते अल्कोहल तब तक उन्हें रिलीफ नहीं मिलता। तो इस टाइप के जो एडिक्शन है उसमें भी उसको छोड़ने अगर आप चाहते हैं तो उसमें आपको ये मेडिसिन, ये जो मदर टिंचर है Sterculia acuminata का, ये काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि ये शराब की क्रेविंग को कम करने में हेल्प करता है, मदद करता है। तो अगर आप Sterculia acuminata का मदर टिंचर है आ, वो आ, शराब छोड़ने के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको आधे कप पानी में 10 बूंद मिला के सुबह, उसी तरीके से दोपहर में, उसी तरीके से शाम को तीन टाइम इसको ज़रूर लीजिए। इससे आपकी जो क्रेविंग होती है शराब के प्रति वो कम होती है, उसको कंट्रोल करने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो ये मेडिसिन जी हाँ अल्कोहल एडिक्शन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और अल्कोहल एडिक्शन से उबरने में ये काफ़ी हेल्प करती है। जनरल नर्व टॉनिक तो ये है ही, एक जनरल टॉनिक है ही, ये आपके अंदर वीकनेस को दूर करती है, आपके माइंड को ज़्यादा अलर्ट बनाती है, इनफैक्ट आपकी मस्कुलर पावर को भी थोड़ा बढ़ाती है, यानी कि आपको अपनी बॉडी में स्ट्रेंथ थोड़ी अच्छी महसूस होती है इस मेडिसिन के टिंचर के बाद। अगर मैं इसकी डोजेज की बात करूं और पोटेंसी, तो मैंने आपको बताया कि मदर टिंचर में आप यूज़ कर सकते हैं। कहाँ मिलेगी? बिल्कुल किसी भी होम्योपैथिक स्टोर में आपको मिल जाएगी। हो सकता है अगर स्टोर्स पे अवेलेबल ना हो तो ये ऑनलाइन आपको ईजिली मेडिसिन मिल जाएगी, आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से इसको परचेज़ कर सकते हैं। और इसका जो डोजेज है अगर हम उसकी बात करें तो बिल्कुल जैसे कि अल्कोहल एडिक्ट्स में मैंने आपको बताया कि सुबह दोपहर शाम, वैसे ही अगर आपको एक जनरल नर्व टॉनिक की तरह यूज़ करना है, यानी कि थकान वगैरह, वीकनेस आपको ज़्यादा रहती है, उसके लिए आपको यूज़ करना है, तो अगेन आप सुबह आधे कप पानी में दस बूंद मिला के ले सकते हैं, उसी तरीके से दोपहर में आधे कप पानी में दस बूंद मिला के और शाम को आधे कप पानी में दस बूंद मिला के आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। homeopathic medicine जब भी आप लेते हैं तो कुछ चीज़ों का हम लोग आपको परहेज़ बताते हैं। बेसिकली वो हम इसलिए बताते हैं कि homeopathic medicine के साथ वो चीज़ें इंट्रैक्ट ना करें, उसके आ, उसका जो एक्शन होता है उसको कम ना करें। तो बेसिकली हम लोग आपको कॉफ़ी अवॉइड करने के लिए बोलते हैं। इनफैक्ट कोई भी जो स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग चीज़ होती है वो हम आपको मुँह में लेने के लिए आ, मना करते हैं ताकि होम्योपैथिक दवा का असर और अच्छा हो पाए। तो इसलिए कॉफ़ी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टी है, उसको अवॉइड करेंगे, कच्चा प्याज, कच्ची लहसुन, हींग वगैरह ये सब अवॉइड करेंगे। हालांकि कुछ लोग पूछते हैं क्या हम प्याज को कुकिंग में नहीं यूज़ कर सकते? बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं आप। प्याज भून के जैसे सब्जियां बनती हैं, दालें बनती हैं, बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। कच्चा प्याज सलाद के फॉर्म में अवॉइड कीजिएगा, क्योंकि जो homeopathic medicine होती हैं उनका एक्शन जो होता है बेसिकली आपके नर्व्स को स्टिमुलेट करके ही होता है। तो हम जनरली जो स्ट्रॉन्ग स्मेलिंग चीज़ें हैं उनके लिए मना करते हैं। तो अगर मैं एक बार और आपको बता दूं कि Sterculia acuminata का बेसिकली यूज़ क्या रहता है, आप इसे एक जनरल टॉनिक की तरह यूज़ कर सकते हैं बॉडी की, माइंड की अलर्टनेस बढ़ाने के लिए, बॉडी की स्ट्रेंथ को थोड़ा इंप्रूव करने के लिए, वीकनेस वगैरह दूर करने के लिए। प्लस आप इसको एक अल्कोहल एडिक्शन से उबरने के लिए यूज़ कर सकते हैं, अल्कोहल की क्रेविंग को कम करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल एक काफ़ी यूज़फुल मेडिसिन है। अगर आपको लगता है कि ये सब लक्षण आपके अंदर हैं और आपको यूज़ करनी चाहिए तो आप अपने जो भी होम्योपैथिक physician हो आपकी सिटी में, उनसे बात करके, उनसे कंसल्ट करके बिल्कुल आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। होपफुली आज का ये video आपको कुछ यूज़फुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो video को like कीजिए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए। Subscribe करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले homeopathy और हेल्थ से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहें और आपका कोई भी video मिस ना हो। Instagram अगर आप यूज़ कर सकते करते हैं तो मेरा इंस्टा पे अकाउंट है, बिल्कुल उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। हालांकि उसमें हेल्थ और homeopathy से रिलेटेड कंटेंट नहीं होता है, मैं अपनी पिक्स और फैमिली की पिक्स बेसिकली उसमें डालती हूँ। फिर भी अगर आप फॉलो करना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।